नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। आज हम इतिहास की भाग से भक्ति आंदोलन टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे, जो REET परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट है, भक्ति आंदोलन का विकास किया किन्होंने? बारह आलवार संतों ने और तिरसठ नैनार संतों ने। इसमें ध्यान रखिएगा, क्रमशः पूछा जा सकता है। तो अलवार संत बारह हैं और नैनार संत तिरसठ हैं। चलिए नेक्स्ट। दूसरा, भक्ति कवि को कहते थे या भक्ति कवि क्या कहलाते थे? संत कहलाते थे। नेक्स्ट, भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत में लाने का श्रेय किसे है? रामानंद को। जी हाँ, रामानंद जी ने ही भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत में प्रसारित किया। नेक्स्ट है, निर्गुण व सगुण संप्रदाय का प्रादुर्भाव किन की वजह से हुआ? रामानंद की शिक्षाओं की वजह से। वही रामानंद जी हैं जिन्होंने भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत में लेके आए। पुनर्जन्म में विश्वास रखने वाला कौन सा संप्रदाय है? सगुण। नेक्स्ट है, ईश्वर के निराकार रूप को कौन पूजता है? निर्गुण संप्रदाय। और रामानुजाचार्य के आधार आराध्य देव कौन है? राम। रामानुजाचार्य राम की भक्ति करते थे। चलिए नेक्स्ट पेज पे। वैष्णव संत लोकप्रिय थे कहाँ पे? महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में वैष्णव संत लोकप्रिय थे। नेक्स्ट है, पल्लव राजा महेंद्र वर्मन ने शैव धर्म स्वीकारा किसके आशीर्वाद से? शैव संत अप्पार से। जब इनका मिलन हुआ तो इन्होंने शैव धर्म को स्वीकार कर लिया। नेक्स्ट है, संत रैदास, संत कबीर, संत पीपा, धन्ना और सेना शिष्य थे किनके? रामानंद के। या हम कह सकते हैं कि रामानंद के प्रमुख शिष्यों में रैदास, कबीर, पीपा, धन्ना और सेना प्रमुख थे। नेक्स्ट है, कबीर कौन सी भक्ति धारा से जुड़े थे? निर्गुण भक्ति धारा से। कबीर निर्गुण भक्ति धारा से जुड़े थे। नेक्स्ट है, कबीर पंथी कौन होते थे? जो कबीर के अनुयायी थे उन्हें कबीर पंथी कहा जाता था। नेक्स्ट है, कबीर के उपदेश संग्रहित हैं सबद में। उस ग्रंथ का नाम क्या है? सबद। नेक्स्ट है, सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? गुरु नानक। गुरु नानक ने सिख धर्म की क्या की थी? स्थापना। नेक्स्ट है, गुरु नानक ने देश का चक्कर कितनी बार लगाया? पाँच बार। ये जो चक्कर लगाने की जो प्रक्रिया थी इसे क्या कहा गया? उदासीन।
नेक्स्ट है, गुरु नानक ने अपने उपदेश किस माध्यम में दिए? कीर्तन से। कीर्तनों के माध्यम से गुरु नानक ने अपने उपदेश दिए। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। नेक्स्ट, गुरु नानक प्रभावित थे किनसे? बाबा फरीद से, जो कि क्या थे? एक सूफी संत। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है कि गुरु नानक किस सूफी संत से प्रभावित थे? वो थे बाबा फरीद। नेक्स्ट प्रश्न है, चैतन्य का संप्रदाय कौन सा था? गौड़ीय संप्रदाय। चैतन्य का संबंध गौड़ीय संप्रदाय से था। नेक्स्ट है, पाठशाला में चैतन्य का नाम क्या था? पाठशाला में चैतन्य को निमाई पंडित के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट है, गोसाई संघ की स्थापना किसके द्वारा की गई? चैतन्य के द्वारा या चैतन्य ने गोसाई संघ की क्या की स्थापना। चलिए नेक्स्ट पेज पे 21 पे, पुष्टि मार्ग, भक्ति मार्ग की एक प्रक्रिया, पुष्टि मार्ग की स्थापना किसने की? वल्लभाचार्य जी ने, या ये वल्लभाचार्य ने दिया पुष्टि मार्ग। भक्ति मार्ग में पुष्टि मार्ग वल्लभाचार्य जी ने दिया। नेक्स्ट है, धन्ना का जन्म किस परिवार में हुआ था? संत धन्ना का जाट परिवार में। संत धन्ना का जन्म एक जाट परिवार में हुआ था। दादू दयाल जी किसके अनुयायी थे? कबीर के। तो दादू दयाल जी किसके अनुयायी थे? कबीर के, मतलब कबीर इनके क्या हुई? गुरु। नेक्स्ट है, निपख आंदोलन किनसे संबंधित है? दादू दयाल जी से, इन्होंने चलाया था। नेक्स्ट है, दादू ने ब्रह्मा संप्रदाय स्थापित किया था कहाँ पे? सांभर में। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि सांभर में किसके द्वारा ब्रह्मा संप्रदाय की स्थापना की गई? दादू के द्वारा या दादू दयाल के द्वारा। चलिए नेक्स्ट पेज पे 26, अद्वैतवाद सिद्धांत किसने दिया था? शंकराचार्य जी ने। अद्वैतवाद सिद्धांत शंकराचार्य जी ने दिया था। नेक्स्ट है, असम में भक्ति आंदोलन किन्होंने चलाया या इनके जनक कौन है? शंकर देव ने। असम में भक्ति आंदोलन शंकर देव ने चलाया। नेक्स्ट है, बंगाली भाषा को लोकप्रिय बनाने का योगदान सबसे ज्यादा किन्होंने दिया? चंडीदास जी ने। बंगाली भाषा को लोकप्रिय चंडीदास जी ने बनाया। बीजक का संबंध किनसे है? कबीर दास जी से। नेक्स्ट है, कवित्री मीराबाई कौन थी? कवित्री मीराबाई कौन थी? राजकुमार भोजराज की क्या थी? पत्नी। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, थर्टी फर्स्ट देखिए, भक्त तुकाराम किस मुगल सम्राट के समकालीन थे? ये मुगल सम्राट थे जहांगीर। तो ऐसा भी आ सकता है कि मुगल सम्राट जहांगीर के समकालीन कौन से भक्त थे? तो वो थे तुकाराम। नेक्स्ट है, शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु कौन थे? रामदास। रामदास शिवाजी के आध्यात्मिक गुरु थे। दास बोध की रचना किन्होंने की? रामदास जी ने। दास बोध रामदास जी के द्वारा रचित है।
थर्टी फोर देखिए, इस्लाम नहीं अपनाया, अपना शीश कटवाया, ये किसके लिए कहा गया? गुरु तेग बहादुर। गुरु तेग बहादुर जी ने इस्लाम नहीं अपनाया, इसलिए इनका क्या काट दिया गया था? शीश काट दिया गया था। सिखों के गुरु थे ये। नेक्स्ट देखिए, रामचरितमानस किसकी रचना है? तुलसीदास की। तो तुलसीदास के द्वारा क्या रचित है? रामचरित मानस। बोला भी ऐसे जाता है, तुलसी द्वारा रचित रामचरित मानस। नेक्स्ट और लास्ट देखिए, असम का चैतन्य किसे कहा जाता है? शंकर देव को। असम का चैतन्य किसे कहा जाता है? शंकर देव को। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हर सब्जेक्ट के हम ऐसे ही प्रश्न परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए लाते रहेंगे। वीडियो नोट देखने के लिए धन्यवाद।